सो हे गाइस, अंकुर की तरफ से ना एक अभी अपडेट आया है और वो अपडेट कुछ ऐसा है, उसमें उसने लिखा हुआ है कि हेलो एवरीवन, आज 22 नवंबर को मॉर्निंग में 12 बजे यानी थोड़ी देर में मेरा एक अनकट वीडियो आएगा। हो सकता है कुछ लोग उससे ऑफेंड हो जाएं और उस और एज़ यूजुअल मेरे ऊपर इमोशनली फैमिली प्रेशर बनाया जाएगा वो वीडियो डिलीट करने के लिए। सो I request you, जितना जल्दी हो सके वो वीडियो मैक्सिमम शेयर कर देना ताकि कुछ लोगों के असली चेहरे सामने आ सके। तो हम तो यही कहेंगे भाई देखो, डिलीट करने की क्या ज़रूरत है। अगर आप लोगों को आ, उसका असली चेहरा जो सामने लाना है, जो कि वो भोली बन के जो नए नए जो बंदे आ रहे हैं, जो नए नए उसको सब्सक्राइब कर रहे हैं, उनको पागल बनाती है। जैसे कि लोग नीचे comment भी कर रहे होते हैं कितनी अच्छी बेटी है, कितनी सेवा करती है माँ बाप की, बेटी तो ख़राब हैं। जिन लोगों को अभी कुछ पता ही नहीं है तो उनके चेहरे से जो ये नकाब हटाना बहुत ज़रूरी है। और अगर कोई भी ऐसी वीडियो है, जैसा कि मैंने भी अपनी लास्ट वीडियो में बोला था कि भाई जैसा वो बोल रही है कि सत्ताईस मिनट की वीडियो थी, उसमें उसने कट लगाए हैं बहुत सारे, तो वो कट उसने क्यों लगाए हैं? तो हमने भी कहा था भाई जो भी वीडियो है आप डालो तो सही, पूरी वीडियो डालो ताकि लोगों को पूरा सच पता लगे कि तुम क्या हो और तुम्हारी बहन क्या है। तो शायद हो सकता है कि इसी चीज़ पे वो वीडियो जो है पूरी की पूरी वीडियो डालने वाला है। और उसके बाद जो है वो लड़का बोल भी रहा है कि शायद मेरे ऊपर प्रेशर बनाया जाएगा इस वीडियो को डिलीट करने के लिए। तो अगर मेरे से हो सका तो मैं वो वीडियो डाउनलोड कर लूँगी और अगर मैं नहीं कर पाई तो आप लोग अगर हो सके तो उस वीडियो को डाउनलोड कर लेना। इन फ्यूचर जो है जो जो अंधभक्त बने बैठे हैं इस टाइम पे साइक्लोन के, ताकि उनकी आंखें खुल सकें, उन लोगों को भी सच पता चल सके इसका, जितना कि ये मासूम बन के लोगों को दिखाती है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि मैंने इसके ऊपर जो है reaction देना क्यों स्टार्ट किया। मैंने एक बहुत नॉर्मल reaction दिया था मेरे सब्सक्राइबर के कहने पे कि आप इस पे भी reaction दो, तो मैंने कहा ठीक है। मैंने इसकी बिल्कुल पास्ट वगैरह के बारे में मुझे नहीं पता था, सिर्फ इतना पता था इसके हस्बैंड नहीं है, और मैंने एक नॉर्मल सा एक reaction दिया। लेकिन वहाँ पे एक लेडी आ गई, मुझे नहीं पता वो कौन थी और कौन नहीं थी। थोड़ी देर बाद ही पूरा comment सेक्शन उस औरत ने गालियों से भर दिया और मैं देख के इतनी ज़्यादा हैरान हो गई कि मैंने तो ऐसा कुछ बोला भी नहीं और ये है कौन। जब मैंने उस लेडी से जाके comment में बात की तो तब भी जो है ना, मतलब ना तो उसको तमीज़ थी बोलने की कुछ भी और ना ही उसने ढंग से मुझे कोई भी आंसर दिया। तो मैंने तब जो है उसके कुछ स्क्रीनशॉट ले लिए थे और मैंने उस लेडी को वहाँ से ब्लॉक कर दिया था। फिर उसके बाद जाके मैंने अपनी एक फ्रेंड से बात की, वो मेरी सब्सक्राइबर है, मैंने उसको बोला कि यार मैंने तो ऐसा कोई वीडियो नहीं बनाया इस लेडी के ऊपर और ये पता नहीं कौन है। तब उसने मुझे बताया कि आपको नहीं पता, ये साइक्लोन ही है, साइक्लोन की बहुत सारी आईडी हैं, वो क्या करती है अपनी फेक फेक आईडी से जाके जो है ना गंदे गंदे comment करती हैं। अगर आप उसके लिए अच्छा बोलोगे तब भी वो गंदा comment करेगी, क्योंकि वो चाहती है कि मेरे ऊपर reaction वीडियो बने, मेरे साथ जो है कंट्रोवर्सी क्रिएट हो। तो तब मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और तब मैंने कहा कि मैं अब इस पर reaction देना बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी और इसलिए मैं इसके ऊपर अब जो है reaction देती। साइक्लोन को शायद ये नहीं पता कि अगर इसने वो comment किया है या इसने किसी से भी करवाया है, ठीक है, तो मैं भी हरियाणा में ही रहती हूँ साइक्लोन, कान खोल के सुन ले। और तू अगर कहेगी ना तो तेरे हिसार में ही बैठे बैठे जो है ना तेरे जो है सारा तेरा डाटा जो है अभी निकलवा सकती हूँ। तो थोड़ा सा तमीज़ में रहा कर, तमीज़ में रह के comment किया कर, फेक आईडी से जाके भी या किसी और को भी अगर तू चमचों को बोलती है करने के लिए। और अगर ये साइक्लोन शर्मा है ना तो मैं भी शर्मा ही हूँ, ठीक है। इसने हमारे जो, हम जो पंडित हैं, ठीक है, हमारी इसने नाक कटवा रखी है। वाकई में मुझे इसको देख के बहुत ज़्यादा घिन आती है और कई बार तो ऐसा लगता है कि यार मतलब ये धब्बा है हमारे, जो हम ब्राह्मण है ना, हमारे ऊपर ये धब्बा है लड़की। आप लोग अब देख रहे होंगे, आपको पता होगा कि ना कार्तिक का महीना चल रहा है, तो कार्तिक के महीने में तो वैसे भी यार नॉन वेज क्या, ठीक है, कुछ भी नहीं खाया जाता, लेकिन ये डेली डेली अपनी वीडियो में जो है ना अंडे दिखा रही है। कल भी इसने अंडे दिखाए, सुबह उठते ही अंडे की भुर्जी बना रही है। मतलब इसको जरा सी भी समझ नहीं है, ये सिर्फ नाम नाम के जो है पंडित बने हुए हैं, बाकी ज्ञान का इनके पास तो मैं कह रही हूँ एक धेला भी नहीं है। और ऊपर से हरियाणा का नाम जो ख़राब कर रखा है वो सबसे अलग इसने। तो गाइज़ ये थी एक अपडेट छोटी सी, और अगर कोई उसको डाउनलोड कर ले तो बहुत अच्छी बात है, डाउनलोड कर लेना, हो सकता है उस लड़के से डिलीट भी करवा दी जाए। और मैं यहाँ किसी की जो है वो नहीं करने आई कि इसका भाई अच्छा है, ये अच्छी है, अच्छा कोई नहीं है। जब एक दूसरा को आपस में ब्लेम कर रहे हैं, एक अब एक दूसरे को अपने आप को सोशल मीडिया पे लाके जो है ये नंगा कर रहे हैं, तो भाई क्या ही अच्छा हुआ इसमें। लेकिन हाँ ये ठीक है कि भाई हाँ अगर जैसे कुछ अंधभक्त बने बैठे हैं जो आके जो है रिएक्शन वालों को गाली देते हैं, कम से कम उनको भी तो पता लगेगा असली चेहरा इसका। तो ठीक है गाइज, मिलती हूँ मैं आपसे एक न्यू वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye bye.